नमस्कार बहुत स्वागत है आपका छूई मुई या लाजबन्ती जिसे हम साई प्लांट भी कहते हैं औस दिये गुनों के साथ इसके तांतरिक प्रियोग भी किये जाते हैं तो आज हम आपको दोनों ही चीजे बताएंगे तो चले पले जानते हैं उसके गुन और फायदे के बारे में छूई मुई यानि कि लाजबन्ती का प्धा आपको तो पता होगा जिसके पत्तियों को अगर टच करें तो अपने अपने वो मुड़ने लगते हैं जैसे कि वो सरमा रहे हैं अब देखिए आप अगर सचमुच में अपने करीब से छूई मुई को पौधा को देखा होगा तो आप बरवस इसकी पत्तियों को जरूर छूए होंगे क्योंकि इनकी पत्तियां आपस में सिकोडने लगती है हलांकि ये पौधा बारमासी पौधा है और जिसका उपयोग बहुत सारी स्वास्त की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है वैसे इस पौधे की सरमीली परकृती के कारण इसके बिसेस अलग पहचान है आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं छूई मुई की पत्तियां और जड़ में एंटी वाइरल और एंटी फंगल गुन होते हैं जिस कारण यह कई रोगों से लड़ने में सक्चम भी है अब देखिए जैसे कई बार होता है आँखों के नीचे डाग सक्कल हो जाता है सारी रीक कमजोरी होती है या फिर आँखों की परिसानी है डाइबिटीस की प्राब्लम है टॉंसिल है, पेट के कीड़े है, कब्स है फोड़े, पुंसी, गैस या फिर बबासी जैसी बीमारी से भी बाहर निकलने में ये पौधा मदद करता है खास कर अगर डाइबिटीस के रोगी हैं डाइबिटीस के रोगी को पिला है हला कि ये किसी दक्ष जो डॉक्टर है आईबिटा चाहरे उनसे ही आप सला लेकर करें तो ज़्यादा अच्छा है हला कि इसके एक और गुन है कि इसका उप्योग आईबिटीक चिकित्सा में ज़्यादा किया जाता है तो पाइल्स में भी लाव होता है और छुई मुई की जड़ और पत्ते दोनों का एक चमच्छू नगाय के दूद के साथ मिलाकर सेवन करें तो आपके लिए पेट की समस्या की मुस्किले दूर होती है देखिए पथरी बेगरे में भी इस लाजवन्ती के पौधे का प्रयोग किया जाता है लेकिन आज हम आपको एक टोटका बताएंगे हलाकि हम आपसे तीन चार टोटके सेयर करेंगे तो चलिए हम सुरुआत करते हैं आप वीडियो के अंतक बने रहीएगा अभी तक हमने इसके प्रकृती की बात की फाइदे की बात की और कौन से बिमारी में कार याता है ये भी हमने आपको पताया लेकिन क्या आपको पता है लाजवन्ती का पौधा अगर आप घर में रखें तो सुख सम्रिद्धी बढ़ता है अगर आपके घर के गमले में होतो मुर्जा जाना तो इसके परियोग है सबसे पहले हम एक परियोग आपको बताएं फिर आगे के टॉपिक पर आएंगे तो सबसे पहला अगर पति-पत्नी में नहीं बनता है या फिर आपके रिस्टी में कोई भी सास है, बहु है या फिर आपके घर में कोई भी रिस्ता हो मा बेटी का हो मा बेटे का हो बाप बेटे का हो तो नहीं बन रहा है रिस्तों में आपको लगता है लज्जा सरम है ही नहीं बहुत बार लोग लिहाज के लिए भी रिस्तों का मान ड़कते हैं लेकिन कही बार लोग ऐसा नहीं करते तो आपके घर में भी लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है आपको लग रहा है ये सही नहीं है घर की बाते बाहर नहीं जाने चाहिए तो ऐसे में आप एक छोटा सा प्रयोग कीजेगा हला कि बहुत सारे लोग आधुनिक हो रहे हैं हमारे कहने का गलत तात परे मत निकालिएगा लेकिन ये प्रयोग आपके लिए अच्यूक काम करेगा करेंगे किस दिन किसी भी रवी बार या मंगलवार के दिन ये प्रयोग आप कर सकते हैं देखिए छुई मुई के पौधे के पास एक दिन पहले आपको आना है अगर आप रवी बार करेंगे तो सनी बार के दिन जाए मंगल बार के दिन करेंगे तो सो बार के दिन जाए कभी भी जा सकते हैं सुबह से साम तक के बीच अंधिरा होने के बाद मच जाईएगा लाजबंदी के पौधे के पास आप किसी विपात्र में जल ले कर जाएए और कुछ आपको ले नहीं जाना चाहें तो एक सुपाड़ी एक सिका भी रख सकते हैं अगर आपके घर के गमले में हैं तो फिर सिब जलाब डाल दीजे और उनसे प्राथना करें हाज और कर बिंती करें कि हम आपके पास कल आएंगे हमारे घर में कुछ समस्याएं हैं रिस्तों में प्रेम नहीं है या फिर रिस्तों की समस्या है हम चाहते हैं कि जैसे आप एक लजजा सी गहना ओड़े रहते हैं तरह हमारे भी घर परिवार के लोग एक गहना ओड़े रहें लज्जा का और किसी भी तरह का उदंडता ना हो तो आप ये उनसे प्रात्ता कीजिए और बोलिए कि हम आपको कल लेने आएंगे अगले दिन सुबह थोरा सा मिठी कोड़ कर पुरा पेड़ नहीं उखाड़ना अ जो वेक्ती को आप चाहते हैं कि आपकी बात माने आप उनको अपने हाथों से खिला सके तो अती उत्तम नहीं तो अपने हाथों से उनके हाथों में दे यकिन मानिए वो आपकी बात नहीं टालेगा आपका कहना मानेगा रिस्ते में कैसी भी प्राब्लम होगी वो समाप्त ह जाएगी बहुत सिंपल प्रयोग है पर कीजे जरूर दूसरा प्रयोग अगर आपको लगे कि आप उनको नहीं खिला पा रहे हैं नहीं दे पा रहे हैं तब आप इस चुई में के पौदे का जो थोरा सा अपने जड़ उखाड़ा है ना इसको आप सिलवटे पर किसी भी देखते हैं तो यह किन मानिए यह जो आपके माथे पर इसका तिलक लगा हुआ है यह आपके आपके लिए एक तरह से वसी करण का काम करेगा सौने वाला वैक्ति आपकी बात को मानेगा तो दीखे अब हम एक और आपको बात बता दें कि लाजबंती का पौधार घर में हमे आपको फियाद रखिए घर के इसान कोर में ही लगाना है और लाजबंती के पौधा को हमेशा याद रखना है आपको दूसरी बात देखिएँ लाजबंती का पौधा आपके घर में है तो यह किन मारूत है यह पौधा खुद भधखुद आपके रिστों कीけて सब्मान को दू पूधे के जहां भी आपने लगाया है गंबले में गंदगी आसपास ना होने दे यह आपके धन की मुश्किलों से आपको बचाता है और सनी देप को प्री है लाजबंती के पुस्प तूलसी के तरह लाजबंती का पौधा भी अदभुत औस्धिय गुनों से भरा हुआ है औ पुस्प से उनकी पूजा की जाए तो सनी देप 30 सिग्र प्रसंड हो जाते हैं तो कृष्ण काँनता का बेल जिसमें नीले रंग का पूस्प होता है और यह पुस्प और लाजबंती का पूस्प दोनों ही पुस्प अगर नियमित रूप से आप सनी देप को और पीद करें तो आपके जीवन में कभी भी प्रेम और किसी भी तरह का गरहों का जो मुश्किलें हैं वो सब आपके जीवन में नहीं आती बलकि आपके जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाती है दिखे लाजबंती के पौधे से धन प्राप्ती के महाप्रियोग किये जाते हैं आकस्मी धनलाब जिसको हम लोटरी जुवा, सट्टा, सेयर, मार्केट वेगरे कहते हैं उसी से तो लाजबंती यानि कि छुई मुई के पौधे के साथ किया जाता है सनी बार के दिन आप सुभा सुभा सुर्य दे से पहले उट ले असनान वेगरे करके पौधे के पास कि आप जब जीत लेंगे तो इस गार्डन के या जो भी मालिक है या जहां भी आपने देखा है वहां पर आसपास कहीं कह दीजे मंदिर में इतना पैसे हैं चलाएंगे वादा कीजे और या फिर किसी गरीब की हेल्प करेंगे और फिर आप चले आईए और ऐसा आप अगले लाजबंती की कुछ पत्तियों को लाल कपड़े में लपेड कर अपनी दाहिना भुजा में बांद ले और फिर लोट्री टिकट करें पहले दिन वादा लेना है दूसरे दिन जाकर थोड़ी से पत्ति ले लेना है और दूसरे आप बहां में बांदे या पने पॉकेट में में रख ले और अगले दिन टिकट खरिदे हलाकि हम यह नहीं कहते कि आप इस प्रयोग को करके टिकट खरिदे लेकिन ऐसा तंत्र सास्त में लिखा है हमने कभी आज माया नहीं हम आपसे जूठा बादा नहीं करेंगे तो आप सो सुमझ कर कीजिएगा लाजबंती के पॉधे को हमेशा घर के इसान कोन में लगाना चाहिए और ध्यान रखे कि आसपास गंदगी ना हो प्रती दिन जल दे घर में धन धाने की ब्रधी होती है चुकि सनी देप को लाजबंती का पुष्प बहुत प्री है और पॉधा भी अध्भूत औस्दी पुर्जा को समाप्त करता है और इसमें जब पुष्प पाते हैं वो सनी देप को आप अर्पीत करते रहें आपके सनी दोस समाप्त होंगे घर का निगेटिव एनरजी खत्म होगा और इस पॉधे की खासियत हमने आपसे सेर की फिलाल आपसे भीदा लेते हैं जानकारी बहुत कश्टे हैं कर्णा भी बढ़ गया तकलिफे भी बढ़ गई बहुत दुख भी बढ़ रहा है कहीं अरिवार सही नहीं चल रहा है तो प्रयास करते रहा करो